जै जै श्री राम जै जै हनुमां भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर पसंग आता है सुन्दर काल का जी हां यह सुन्दर कान परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेका नेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कान को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रभूश्री राम जी की कृपाएं फ्राप्त होती है तो आईए पवित्र पावन सुन्दर कान का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायण में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कान्ड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायण में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कान्ड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायण में सबसे सुन्दर मा सीता को खोजते खोजते श्री हनुमान जी अंगत जामवंत जी और अन्यवीर सागर तक पर आ पहुँचे हैं जामवंत के याद दिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डालकर पवन वेक से उढ़कर सागर पार करने को निकल पढ़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षऽी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुई श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकीनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकीनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुष्ठिका की मारी लंकी निधरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बत लाई हनुमान के हाथों मर की मुक्ती उसने पाई है लंका भीतर हनुमत आए अखियां फिर चौन दाई है सिया मा का पता न पाए सिया मा का पता न पाए तैरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है लामायन में सहसे सुंदर भूग तो सुंदर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये गुणवान है रामायन में सबसे सुन दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती सत्य जानने है तू वे ब्रहमन का रूप बना कुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीषण को पाते दोनों में मैत्री हो जाती है और वहीं से हनुमान जी को मा सिया का पता प्रात होता है अशोक बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुद्रिका देकर उनका संदेश देते हैं और मा सीता से वातसल्य और धेर सारे वर्दान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बगया से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावण का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावण के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावण रोध में आजाते हैं तेल पोरी पट बांध पुनी फिर पूँच में आगती लगवाएं अनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका जलवाई गूंज रहा लंका में देखो हाँ गूंज रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सहसे सुन्दक भगतों सुन्दर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उद्धोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कुटिया को छोड़ सारी लंका जल कर राख बना दिया समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरू उनकी चूडा मणी लेकर जै श्री राम का उध्धोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को फ्रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभु की सेना सागर तट पर आप पहुंची है तीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना शिरी राम ने अगनी बाण फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांगली सागर ने और ये उपाय थे पतलाएं नल और नील के हाथों सागर पर से तू तो बंधवाएं शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तो सुन्दर कान है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध राम सेना लंका तटपरा पहुची रामन का भाय विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिली थो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे है दोनों योधाओं में घंगोर भयंकर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विवीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्ध सुषेण को लियाए वैद्ध जी के बताय नुसार श्री हनुमान जी पवन वेख से उड़कर हिमालय परवत श्रंकला से संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवत की उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आँसू भक्त और भगवान के आँखों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर जुमतों सुन्दर गान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावन और राम जी के बीज घंगोर युद्धु हुआ भकतों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योध्धाओं के साथ पुष्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रत्नों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोध्वे विवीशन के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भराई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सबको करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों वस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे रामायन में भगतों वस्ते प्रभु